हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो दोस्तों? स्वागत है हमारे चैनल Gardening Life 22 को। दोस्तों देख रहे हैं, अगर हमें पहली बार देख रहे हैं तो फटाफट Subscribe कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको पेड़ पौधे से रिलेटेड जानकारी दी जाती है। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, आज हम नींबू के प्लांट को रिपोर्टिंग कर रहे हैं। जैसा कि अभी दोस्तों सितंबर का मंथ चल रहा है, अगर बोले तो आज जो है सात सितंबर हो चुकी है गाइस। और इस प्रकार से हम लोग बरसा बारिश का भी हमारे यहाँ पुट पुट बारिश हो रही है, न ज़्यादा धीम हो रही है न ज़्यादा तेज़ हो रही है। तो ऐसे मौसम में हमें अपने जो परमानेंट प्लांट्स हैं, जिस तरह ख़ास तौर से नींबू के प्लांट होते हैं, इन पौधों की हमें रिपोर्टिंग करना बहुत ही अच्छा होता है। तो आप देख पा रहे होंगे कि बहुत सुंदर मेरा प्लांट था, काफ़ी जड़ों से भरा था और मैं इस प्लांट की रिपोर्टिंग आज कर रहा हूँ। तो दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी ये प्रक्रिया नहीं करी है या आपके गमले जड़ों से भर गए हैं या फल देना कम कर दिए हैं या कोई फूल वाला प्लांट है फूल देना कम कर, कर दिया है, तो उन पौधों को आप फटाफट जो रिपोर्टिंग कर लीजिए। रिपोर्टिंग से बहुत सुंदर बेनिफिट निकल कर आता है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट निकल कर आता है। दूसरी बात दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, अगर आपने गमले चेंज करने हैं या गमला बदलने हैं या छोटे से बड़े में करने हैं, तो इस जो मौसम चल रहा है सितंबर का, अगस्त और सितंबर का बहुत ही परफेक्ट मौसम होता है, क्योंकि दोस्तों इस समय 20 से 25 डिग्री का जो टेम्परेचर होता है, इसमें हम प्लांट को जैसे मर्जी निकाल दें और जैसे मर्जी हम इसको चेंज कर लें। तो मैं आज कुछ प्लांट इस तरह से देखिए निकाल रहा हूँ और इनको बड़े गमले में अपने चेंज कर रहा हूँ। तो, तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के एंड तक, आज आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आप नए gardening वाले हैं तो आपके लिए सबसे अच्छा है, और जिन भाई को पुराना अनुभव है तो उनके लिए तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन जो जिन भाई को नए नए gardening कर रहे हैं और उनका शिकायत होता है कि हमारे फूल नहीं आ रहे, हमारे फल नहीं आ रहे हैं, तो कई बार क्या होता है दोस्तों कि हमारे जड़ों से पौधे भर जाते हैं। साल साल और डेढ़ साल के बाद क्या होता है, हमारे गमलों में जड़ें भर जाती हैं, इसलिए हमारे प्लांट ना तो बढ़ते हैं ना तो ये अच्छे से फूल और फल दे पाते हैं। ज़्यादा हम फर्टिलाइज़र वगैरह डाल देते हैं तो फल थोड़े थोड़े थोड़ा छोटे आते हैं। तो कोशिश करें कि इस साल और डेढ़ साल के बाद हमें बरसातों में या फिर फरवरी में इन गमलों को हमें अच्छे से रिपोर्टिंग कर देना चाहिए। देखिए इस तरह से जड़ों के गुच्छे निकल कर आ रहे हैं, तो ऐसे में हमारे प्लांट ना तो बड़े होते हैं ना तो अच्छे से फूल और फल देते हैं। और ख़ास तौर से दोस्तों नींबू के प्लांट में ये, क्योंकि दोस्तों नींबू का जो प्लांट होता है इसको बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है, तो इसलिए हमें इसमें खाद का भी विशेष ध्यान रखना पड़ता है, फर्टिलाइज़र का।
और समय समय से धूप का। तो इसलिए इसलिए हमारा ये बारह इंची गमले में था, बाल्टी में था, पैकेट में, तो मैंने इसको ग्रो बैग में लगा चुका हूँ। तो आप लोग चाहें तो ये हमारा चौदह इंच का, का ग्रो बैग है, तो इस प्रकार से आप लोग भी ग्रो बैग में अपने प्लांट्स को शिफ्ट कर सकते हैं। आजकल ग्रो बैग का बहुत बढ़िया प्रचलन है और ग्रो बैग में भी बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। जो हमारे गमले पक्के प्लांट वाले हैं वो कई लोग कंफ्यूज रहते हैं, कई लोग हमारे पास कमेंट भी करते हैं कि माली भैया आप ये बताइए कि क्या ग्रो बैग में प्लांट अच्छे से लग जाते हैं। तो जी हाँ, मैं बताना चाहूँगा कि आप ग्रो बैग में या फिर गेहूँ के खाली बोरी में या खाली कट्टे खाली कट्टे में भी मिट्टी भर के आप सब्जियाँ या प्लांट लगा सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। अब मार्केट में ये ऑनलाइन भी ग्रो बैग मिलता है, तो आप 12 इंची 14 इंची ग्रो बैग मंगा करके इसके अंदर सब्जियाँ लगा सकते हैं। और इस तरह से हम जैसे हमने गमले चेंज किए हैं तो आप भी गमले चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का जो हमारा विषय था इसी के ऊपर था कि मैं अपने प्लांट को किस मौसम में चेंज करूँ या किस मौसम में रिपोर्टिंग करूँ, तो उसके लिए फरवरी का मौसम अच्छा होता है और ये सितंबर का मौसम अच्छा होता है, अगस्त और सितंबर में। तो इन दिनों में जैसे टेम्परेचर बहुत कम होता है, तो अभी हमारे यहाँ फुटपथ बारिश हो रही है, हल्की हल्की बारिश होती है, कभी नहीं होती। तो ऐसे मौसम में हम बड़े आसानी के साथ में अपने प्लांट्स को बढ़िया से जो है रिपोर्टिंग कर सकते हैं और जड़ें काट करके दोबारा उसके अंदर फर्टिलाइज़र वगैरह, खाद वगैरह मिला करके, खाद में जिस तरह हम नीम खली और जो है अपना डीएपी, सिंगल सुपर फास्फेट वगैरह जो भी है, मस्टर्ड केक वगैरह सब मिला करके अच्छे से भर के एक फिर इसको खुले ओपन छत के नीचे नहीं रखना है, ओपन में रखना है ताकि ये हमारे प्लांट अच्छे से सरवाइव करें। जैसे ही हम इसके अंदर छत के नीचे बाहर रख देंगे दोस्तों, खुली धूप लगेगी और हमारे प्लांट इस प्रकार से इसको हम जब शिफ्ट कर देंगे तो बहुत ही बढ़िया इसका का रिजल्ट निकल कर सामने आएगा। तो इस प्रकार से अगर आप दोस्तों प्रक्रिया करते हैं तो कभी भी आपके प्लांट में कोई शिकायत नहीं मिलेगी। तो इस तरह से दोस्तों हमने देखिए हमारे आ, तो साथियों हमारे बहुत से प्लांट ऐसे थे जिसकी मैंने देखिए रिपोर्टिंग कर दी थी और बहुत अच्छे से रिजल्ट आ रहे थे। इसकी मैंने फरवरी में रिजल्ट जो है रिपोर्टिंग कर दी थी। ये भी मेरा 12 इंच मिट्टी के गमले में कुंदा का प्लांट लगा है। जैसा कि मैंने हर गार्डनर को पता नहीं होगा, ये जो कुंदा का प्लांट होता है बहुत मस्त नीचे से लेकर ऊपर तक फ्लावरिंग करता है। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग भी अच्छे से gardening कर सकते हैं। बढ़िया स्टैंड बना करके ऊपर अनेकों प्रकार के आप प्लांट लगा सकते हैं। समय समय से खाद, समय समय से पानी तो देना ही चाहिए। साथ में क्या होता है दोस्तों कि अगर आप टेरिस gardening करते हैं या गमले में gardening करते हैं तो उसके समय समय रहते इसकी रिपोर्टिंग भी करना ज़रूरी होता है, क्योंकि रिपोर्टिंग के बिना हमारे पौधे चल नहीं पाते हैं और कई बार तो गर्मी में पौधे झुलस भी जाते हैं। तो एक बार इसकी सारे प्लांट की मिट्टी निकाल करके साइड में रख करके अच्छे से फर्टिलाइज़र वगैरह मिला करके आप लोग लगा सकते हैं।
तो मैं इस, इस समय अम्बाला सिटी के हमारे मित्र हैं टेरिस अपना संपीस Garden जी, उनके घर में मैं ये सारा काम कर रहा था। तो आप लोगों तक वीडियो पहुँचाने का प्रयास करा। आप लोग भी देख करके अपने हिसाब से काम कर सकते हैं। ये मेरा टिकोमा का प्लांट है दोस्तों और ये कुंदा का है। बहुत अनेकों प्रकार के प्लांट्स हैं। जिस भाइयों को अडेनियम का प्लांट चाहिए मेरे पास कमेंट कर सकता है। सस्ते रेट में अच्छे से अच्छी अच्छी वैरायटी आपको मिल जाएगी। इस तरह से बहुत वैरायटी के प्लांट आपको अडेनियम के यहाँ पर मिल जा, जाते हैं। तो आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद दोस्तों।